अब गाइस वेलकॉम और वेलकम बैक टुम मैं चैनल शिप्र लाइफ्स्टाइल इस वीडियो में आपको बताने वाले हूं एक ऐसे खास मंदिर के बारे में जो बहुत ही प्रसिद्ध है और बहुत ही प्यारा है हम फ्रस्ट टाइम जा रहें हैं तो आप जा सकते हो आपको विरार फाटा बोलना पड़ेगा जैसे कि मंदिर पहुंच चुके हैं आपका मंदिर का नाम है शिष्णाक्षिव मंदिर इद्ध भीड वहां पे नहीं रहती है आज का दिन था तैवार का फैस्टिवल का शे आज नाक पंच मी थी इसलिए और सावन का समवार भी था इसे लितनी भीड़ है यहां पर वैसे तो यह मंदिर पूरा का पूरा खाली रहता है और बहुत सुन्दर मंदिर हम भी फॉर्स ट्राइम गयते हैं इसका आसपास का नजारा बहुत सुन्दर है और आपको बहुत मसा आएगा अगर आप फैमिली के साथ जा रहे हो ऐसे दि आशे जा सकते हो ट्रेन के जा सकते हो आपको रिक्षत कर नहीं पढ़ेगा और कopers सोन्दीक हाईवे सबस्क्स को दोक्तर आपको जब जाने के आपको नहीं को दोuuuu सब्सक्राइब करें तो इस तरीके से थोड़ा सा चड़ावा चड़ने वाला है सेड़ी वगएरा नहीं है बट आपको ऐसे चड़ने के लिए रहेगा और यहां भी इस तरीके से हम लोग तो गये थे हम लोग को थोड़ा सा यह सब चीजे मतलब अच्छा लगते हैं मुझे अच्छा लगता है तो इसलिए हमने लोग लगाया था दो रोपे की एक चाप और टीका का भी पैसा था मतलब सबकी कमाई अपनी अपनी हैं सब अपना कमाना चाते हैं तो इस तरीके से हमने हर चीज इंजॉई की हर चीज मज़े करें और हमने लगाई मिठाई खिलोने कप अपना जा सकते हो एक प्यार से मंदिर में यहां पर हम लोग इतने एक्सारेट होगे कि सबके सब लगाने लगे मेहंदी सबको पता है कि पानी पढ़ते ही पास आते ही खराब हो जाता है मिठ जाता है बड़ फिर भी सबने लगा लिया उसके बाद हम चले आगे थोड़ी स को भोजन करना है तो उसके लिए एक स्पेशल जगह है नीचे साइड अब वहां जाके खा सकते हो खाना वगएरा कि उसके आप आगे हम लोग आगे उपर सीडी से नॉर्मल मुझे लगे दस से पंदर सेड़ी होंगी सिर्फ नॉमल सेडी से लाइन लगा लिए हमने उसके उपर चड़ने के लिए हम त्यार हो चुके थे फूरसी बेढ़ें यहां पर लेकिन फिर बिन नॉर्मल तरीके से हम लोग अराम तरीके से अराम से लोग चले गया यहां पर दिन था नाखपंची मिंका इसलिए तनी तरीके से भीर लगी ओई थी इतनी तरीके से बीढ़र पर जल, दूद, फल, फूल, सबको चड़ाया हुआ था, जो कि सबके पैरों में लग रहा था, यह बहुत गंदा लगा, मुझे देखे, अगर आप ऐसा करते हो, तो प्लीज बिल्कुल भी मत करो, क्यों कि वह सबके पैरों में लग रहा, तो क्या फाइदा, दूद हुआ, य अगर आप उनको देखो को जासा लगा गया, सच में भगवान जी बैठे हुए, उनकी पूजा करने के बाद, उनकी प्रणाम करने के बाद, हम बढ़ गए आगे, यहां पर दित्ते मुझे इस तरीके से देख रही है, तो उसके बाद आगए हम अंदर के साइड में लगाया हुआ था, क्योंकि लोग भागे ना, लोग घुसे ना, किसी को किसी प्रकार की प्राब्लम नो हो, इसे लिए लगाया गया था, यहां पर भगवान जी की पालकी भी थी, जो गुमाते हैं पालकी चारो तरफ पालकी भी लाके रखी हुई थी, उसके भी हमने अतावरन बहुत शुद्ध है, और प्यारा भी है, तो यहां पर आ गए हम में गेट के पास, थोड़ी सी यहां पर भगदर मच रही थी, क्योंकि सब पहले घुसरे, कोई पहले जा रहा है, कोई पहले जा रहा है, इस तरीके से था, और तेवार की दिन एक घाटा रहता है, कि आप अच्छी तरीके से दर्शन नहीं कर सकते हो, नॉमल डे में ऐसा है, कि आप अराम से जाओ, अराम से भगवान जी को प्रणाम करो, अराम से उनको देखो, और ऐसे दिनों में ऐसा रहता है, कि वो पंडित लोग खुदी छूने नहीं देते हैं, इससे कि आप देख और यहां पर हमारी चीज़ें को लेके खुदी वो डाल देने कि हमें इतना समय नहीं है, कि वहां पर हम खड़ेंगे इसको डाले, दू चड़ाए, फॉल चड़ाए, फूल चड़ाए, तो यह सारी चीज़ें होती है, तेहवार वाले दिन तो आप बिल्कुल भी मत जाना, तेहवार वाले दिन तो बिल्कुल भी नहीं, कोई भी तेहवार अगर आपको है, तो उस दिन तो आप बिल्कुल भी मत जाओ, नॉर्मल डे में जाओ, यह पूरा खाली रहता है, यहां पर कुछ भी नहीं रहता है, इतने पुब्लिक नहीं रहती है, लेकिन तेहवार वाल बहुत ही सुन्दर है और अट्रेक्टिव है उसके बाद यहां कैसे सो दर्शन करने के बाद इस साइड हम लोग आ गए यहां पे थोड़ी सी जगह खाली है आप खड़े के फोटो निकाल सकते हो और आम से बैठ सकते हो यह सब पूरा खाली रहता है आज तो इसी भीरती लेक है ऐसा भी नहीं कहोंगी थोड़ा सा कुछ दिक्कती कोई प्रॉब्लम थी तो अच्छी तरीकी सारे दर्शन वर्शन हो गए और यहां पिनारी लगेरा चड़ाते जो माने रहते लोग वो लोग चड़ाते तो यहां पिनारी लगेरा रखा हुआ है उसके बाद हम बैठे जो बाउंडरी बनाया था उसके अंदर आगे बटे और थोड़ी देर अराम किया उसके बाद मैं आपको यहां का बाहर का थोड़ा सा माहौल दिखा रही हूँ यह पुरा जंगल टाइप है आसपास ऐसा कुछ भी नहीं है खास बठा है अच्छी जगर ऐसा भी नहीं कि ए इतना ही यह वीडियो में खत्म करते हूं आपको वीडियो अच्छी लगी वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कमेंट ज़रू कर देना बाइए